नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस खास सेशन में। मेरा नाम है विशाल परिहार। हर दिन सुबह 7 बजे करते हैं the hindu editorial का डिस्कशन, और आज दोस्तों the hindu editorial के साथ में मैंने अपना editorial भी लिखा हुआ है, तो दोनों ही आर्टिकल का डिस्कशन करने वाले हैं बढ़िया शानदार तरीके से। सभी को मेरी आवाज आ रही है प्रॉपर फर्स्ट क्लास? मुझे बताइए। जी सर, मैं आप सबकी कमेंट देख ले रहा हूं, बढ़िया आवाज आ रही है, बहुत बढ़िया। दोस्तों शुरुआत करते हैं सेशन की। आइए आर्टिकल है क्या ये देख लेते हैं। पहला आर्टिकल दोस्तों पढ़ेंगे the Hindu से, जो कि है पतंजलि का आयुर्वेद को लेकर क्लेम। आपको मालूम है जब कोविड-19 आया था तब से लेकर पतंजलि की कोरोनिल एक दवाई आई थी, याद है? और पतंजलि ने उस कोरोनिल दवाई को कहा था कि ये तो उपचार है कोविड-19 का। तब डांट फटकार लगी थी पतंजलि के ऊपर। तो उसके बाद पतंजलि ने अपने दूसरे प्रोडक्ट निकाले, उसको भी कहा पतंजलि ने कि ये जो है ये किसी चीज के लिए क्योर है, ये किसी चीज के लिए क्योर है। सुप्रीम कोर्ट ने कई बार डांट फटकार लगाई प्यार से, और पतंजलि को पता नहीं क्या समझ में नहीं आया जो भी है। तो फरवरी के महीने फिर <laughs> इन्होंने ऐसे ही किया। सुप्रीम कोर्ट ने इस बार जो है ढंग से डांट फटकार लगाई है बढ़िया तरीके से। और जो उनके फाउंडर हैं, को फाउंडर है बाबा रामदेव बाबा जी है ना, तो उनको भी बुलाकर उनसे भी प्यार से बात करी है। तो वही सब कुछ आर्टिकल में है, ठीक है। तो पढ़ेंगे सभी बच्चे, बड़ा मजा आएगा। मैं तो पढ़ पढ़ के हंस रहा था यार कि आखिर कैसे हो सकती है, तो बिल्कुल वैसी ही हरकतें करी पतंजलि ने, जैसे कि जब मैं आपको डांटता हूँ, आपको क्यों डांटू, छोटा बच्चा कोई होगा ना, छोटे बच्चे से कहते हैं कि ऐसा नहीं करना है, नहीं करोगे ना, वो कहेगा ठीक है नहीं करेंगे। अब और 10 मिनट बाद वो सेम वही काम कर रहा होगा। तो ऐसा ही कुछ काम किया है। तो पढ़कर मुझे पहले हंसी भी काफी आई, लेकिन सीरियस चीजें भाई, दवाई जैसी चीजें तो बड़ी डेंजरस हो जाती है, हेल्थ रिस्क जो है वो क्रिएट करती है। बट हाँ, पढ़ेंगे, मजा आएगा। दूसरा आर्टिकल दोस्तों मैंने लिखा है, इलेक्शन आ रहा है, इलेक्शन में इतनी सारी चीजें लिखते हैं, मैंने भी कुछ लिखा है, इलेक्शन को लेकर कुछ नहीं लिखा है, बट यस डेमोक्रेसी को लेकर जरूर लिखा है, आपको मजा आएगा, है ना, पढ़कर आपको मजा आएगा। मैंने बताया है किस तरीके से जो इंडिया की डेमोक्रेसी है वो डेमोक्रेसी को वर्ल्ड वाइड कैसे देखा जाता है। एक रिपोर्ट आई है, हालांकि उसके हिसाब से मैंने लिखा है कि वर्ल्ड वाइड इंडिया की रिपोर्ट क्या है। इंडिया ने कहा कि वर्ल्ड दुनिया में तो इंडिया की इमेज को जो चाहे वैसा अपने हिसाब से लोग मनगढ़ंत बना सकते हैं। फिर इंडिया ने खुद की रिपोर्ट भी निकाली है, तो दोनों का कंपैरिजन है, बड़े अच्छे समझ में आएगा आपको, ठीक है, समझ गए ना? मुझे एक बार कमेंट बॉक्स में यस सर लिख दीजिए, यस सर समझ गए हैं, बढ़िया फर्स्ट क्लास तरीके से। एवरी वन ऑफ you, सभी लोग मुझे बताइए जी सर समझ गए हैं। और एक प्यारा सा लाइक बटन पे प्रेस कर दे दोस्तों, सेशन की शुरुआत होती है यहां से, प्यारा सा लाइक बटन पे प्रेस कर दे एवरी वन ऑफ you. आप ये सभी बच्चे जो सेशन को देख रहे हैं, एक बार दोस्तों सेशन को शेयर भी जरूर कीजिएगा। और आप में से किसी को भी अगर सेशन सर्च करना है ना, तो आप लिखिए editorial by vishal sir और आगे डेट डाल दीजिए, जैसे कि 4 अप्रैल है तो आपने लिखा 4 अप्रैल, आपको दोस्तों वो सेशन मिल जाएगा। यूट्यूब पर आप बस इतना सर्च कर लीजिएगा, ठीक है ना, इतना जरूर सर्च कर लीजिएगा, आपको सेशन मिल जाएगा। सेशन की वैल्यू बढ़ती है आपके सर्च करने से। ये हमारे वो कैंडिडेट है जिनका सिलेक्शन हुआ है, कल तालियां बजाई थी, एक बार फिर से तालियां हो जाए और अगला नंबर आपका हो, अगला फोटो आपका हो, यही कोशिश आपकी रहेगी, यही मेरी कोशिश आपके साथ रहेगी, ठीक है। इसी कोशिश में दोस्तों आपकी क्लास जो है एक आज होने वाली है, वो है ये यूट्यूब पर। आप सब लोगों को दोस्तों मैं बता दूं ये क्लास यूट्यूब पर होगी और दोस्तों इस क्लास में आप सभी लोग सुबह 11 बजे मिलेंगे 11 AM पर आज यूट्यूब पर। सुबह 11 बजे मिलेंगे 11 AM पर आज यूट्यूब पर ये क्लास होगी। दोस्तों हमने कहा था क्लोज टेस्ट करेंगे 4 अप्रैल को और इसको तकरीबन 1.5-2 घंटे के आसपास करेंगे। बहुत सारे क्लोज टेस्ट उनको करेंगे, प्रीवियस ईयर पेपर का है, तो आज क्लोज टेस्ट के लिए 11 बजे जुड़ना यूट्यूब पर। दोस्तों कोई रह मत जाना, फिर आप में से कोई रह जाए, ऐसा कोई भी नहीं होना चाहिए, ठीक है। चलिए वो क्या आप लिखना शुरू करें दोस्तों, वन बाय वन मेरे साथ आप वो क्या आप लिखना शुरू करेंगे और इसे पढ़ना शुरू करेंगे। पहला वर्ड है throes, THROES, it's throes। क्या बोलते हैं? Throes, which means a condition of agonizing struggle और ट्रबल। एक तरीके से ट्रबल और स्ट्रगल की उस कंडीशन को ही हम कहते हैं that is throes. क्या हो जाएगा? संघर्ष की अवस्था। इसी को कहते हैं हम एगोनी। एगोनी और पेन दोनों ही क्या हो गया? संघर्ष की अवस्था। कंफर्ट आ जाए, पीस आ जाए, तो दोनों की दोनों एंटोनम बन गया। The country is currently in the throes of economic collapse. Country जो है अभी करंट में इकोनॉमिक कोलैप्स के संघर्ष में है कि कहीं इकोनॉमिक कोलैप्स ना हो जाए, that is throes, है ना। अगला वर्ड है पिवटल, एडजेक्टिव की तरह यूज होता है, which means crucial importance in relation to the development और सक्सेस ऑफ समथिंग एल्स। किसी के सक्सेस के सेंस में क्रूशियल जो डेवलपमेंट होता है, that development is called pivotal. उसी को हम कहते हैं वो पिविटल है। पिविट आपका नाउन होता है, पिविटल आपका एडजेक्टिव होता है। सेंट्रल होना, क्रूशियल होना सिनोनिम बन गया। जो इंपॉर्टेंट नहीं है that is insignificant, जो माइनर है, both are antonyms. The next few months will be pivotal. Next few months जो होंगे पिविटल होंगे for the company's future, company के फ्यूचर के लिए, यानी इंपॉर्टेंट रहेंगे। ब्रेसेस नाउन की तरह यूज हुआ, devices used to support, strengthen और होल्ड समथिंग फर्मली। जो किसी चीज को सपोर्ट करते हैं, स्ट्रेंथन करते हैं या फिर फर्मली होल्ड करके रखते हैं, उन्हीं को हम कहते हैं ब्रेसेस। ये आपका सपोर्ट्स और फास्टनिंग, फास्टनिंग का मतलब बांध देना हो जाता है, पकड़ के रख लेना, बांध देना, तो दोनों ही सिनोनिम बन गया। लूजन्स होता है किसी चीज को रिलीज कर देना, that is loosens और releases, both are antonyms. She wore braces on her teeth for 2 years. 2 सालों के लिए वो क्या है, टीथ में ब्रेसेस पहनते जिससे दांतों को सपोर्ट मिले, ऐसे करके दोस्तों इस्तेमाल हो गया। इंटीग्रिटी में देखो इटी है, नाउन की तरह इस्तेमाल होगा। The quality of being honest और हैविंग स्ट्रॉन्ग मोरल प्रिंसिपल्स। जब ऐसी क्वालिटी हो कि आप स्ट्रॉन्ग मोरल प्रिंसिपल्स दिखाते हैं, ईमानदारी दिखाते हैं, ऑनेस्टी दिखाते हैं, उसी को ही इंटीग्रिटी कहते हैं। तो ऑनेस्टी ही सिनोनिम बन गया। Uprightness और ऑनेस्टी बोथ are synonym, दोस्तों ध्यान रखेंगे। डिसऑनेस्टी और करप्शन है, दोनों ही एंटोनिम हो गया। द जज was known for her integrity and fairness. जो जज थी वो जानी जाती थी अपनी इंटीग्रिटी यानी ऑनेस्टी एंड फेयरनेस के लिए, ऐसे करके दोस्तों इस्तेमाल हो गया।
स्ट्राइविंग, स्ट्राइव से बन रहा है, स्ट्राइव वर्ब होती है which means making great efforts to achieve और ऑब्टेन समथिंग। किसी चीज को अचीव करने के लिए या ऑब्टेन करने के लिए कड़ी मेहनत करना, यही होता है स्ट्राइव करना, प्रयास करना, स्ट्रगल करना, वही एंडेवर हो जाता है, कोशिश करना, स्ट्रगल करना, बोथ are synonyms. Surrender कर देना अपने आप को, अब तो गिव अप हो गया सरेंडर करना, यील्ड करना भी गिव अप होना हो जाता है, both are antonyms. They are striving to find a cure for the disease, वो स्ट्रगल कर रहे हैं किसी उस डिजीज के लिए क्योर फाइंड करने के लिए स्ट्रगल कर रहे हैं। स्ट्राइविंग आपका ऐसे करके इस्तेमाल हो गया। अप्रेजल है, नाउन की तरह इस्तेमाल होता है, which means an act of assessing someone, एक ऐसा कोई काम करना जिसमें आप किसी चीज को या किसी व्यक्ति को असेसमेंट कर रहे हैं, मूल्यांकन कर रहे हैं, उसी को कहा जाता है अप्रेजल करना। आपने जरूर सुना होगा जो लोग जॉब कर रहे होते हैं उनको फिर एक साल उन्होंने बढ़िया काम किया, उनके फिर उस आकलन करने के बाद उन्हें पैसों में, तनख्वाह में बढ़ोतरी मिलती है, उसी को कहा जाता है अप्रेजल। वही है इवैल्यूएशन करना, असेसमेंट करना, बोथ are synonyms. Guess कर लेना, कोई इवैल्यूएशन नहीं करना, सिर्फ गेस कर लेना, एस्टिमेट लगा देना, both are antonyms. The appraisal of the house, घर का जो अप्रेजल यानी कि असेसमेंट था, put its value much higher than expected, उससे इसकी वैल्यू और ज्यादा हो गई, जितनी एक्सपेक्ट की थी उससे भी ज्यादा इसकी वैल्यू लग गई, ऐसे अप्रेजल का यूज हो गया। स्पीयरहेड वर्ब की तरह यूज होता है, which means lead an attack और मूवमेंट। कोई अटैक और मूवमेंट को लीड करना स्पीयरहेड होता है, यानी कि अगुवाही करना, सबसे आगे रहना, वही स्पीयरहेड है, उसी को कहते हैं लीड करना, पायोनियर करना, बोथ are synonyms. Follow करना, जो आगे जा रहा है अब उसके पीछे पीछे जो जा रहा है वो हो गया उसे फॉलो करने वाला, ट्रेल करने वाला, ट्रेल भी पीछे वाला ही होता है, तो दोनों ही दोस्तों आपके एंटोनम बन गए। She was chosen to spearhead the new community project, she को चूज किया गया था कि वो नई कम्युनिटी प्रोजेक्ट को स्पीयरहेड करेगी, ऐसे करके इसका इस्तेमाल हो गया। इथोस नाउन की तरह इस्तेमाल होता है, which means the characteristic spirit, यानी किसी की विशेषता basically of a culture, era या कम्युनिटी की, as manifested in its beliefs and inspirations, जो कि उसके बिलीफ्स और या फिर इंस्पिरेशंस में दिखती है, वो चरित्र है उसका, कैरेक्टर है उसका, स्पिरिट है, बोथ are synonym. Antonym से डायरेक्टली कुछ बना नहीं। The company's ethos is all about customer satisfaction, company का जो इथोस है वो सब कुछ किसको लेकर है, कस्टमर सेटिस्फेक्शन को लेकर है। लिखते जाओ जरा एक बार इसको दोस्तों, <coughs> है ना, लिखना एक बार। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला वर्ड है दोस्तों आपके लिए पिटफॉल। पिटफॉल नाउन की तरह यूज होता है, which means hidden dangers और डिफिकल्टीज। हिडन छुपे हुए डेंजर्स और डिफिकल्टीज होना, उसी को पिटफॉल कहते हैं। हजार्ड्स होना, डेंजर्स होना, दोनों ही हो गया दोस्तों आपके सिनोनिम।
वही सेफ्टी हो गई या फिर सर्टेनिटीज हो गई, स्थिरता हो गई, दोनों एंटोनम बन गए। Many pitfalls await the inexperienced investors, बहुत सारे जोखिम अभी आने को हैं। किसके लिए? जो इनएक्सपीरियंस्ड इन्वेस्टर है, यानी वो इन्वेस्टर जिसको अभी एक्सपीरियंस कम है, ऐसे करके इस्तेमाल हो गया दोस्तों पिटफॉल का। ओके, ट्रांसेंड वर्ब की तरह यूज हुआ, to go beyond the limits of something, किसी चीज की लिमिट से आगे बढ़ जाना, उसी को हम कहते हैं पार कर देना, ट्रांसेंड हो जाना, सरपास कर देना, एक्सीड कर देना, दोनों सिनोनिम हो गया। फॉल शॉर्ट हो जाना, लैक कर देना, दोनों एंटोनिम हो गया। The athlete's performance transcended all previous records, athlete की परफॉर्मेंस ने सारे प्रीवियस रिकॉर्ड्स को पार कर दिया, ट्रांसेंड कर दिया, यानी कि पार कर दिया, ऐसे इस्तेमाल हो गया। नुआंस्ड एडजेक्टिव की तरह यूज होता है, characterised by subtle shades of meaning और एक्सप्रेशन, जब चीजों के छोटे छोटे अंतर को बताया जाता है उसी को नुआंस्ड कहते हैं। सूक्ष्म अंतर को बताना नुआंस्ड हो गया, सटल हो गया, रिफाइंड हो गया, दोनों सिनोनिम बन गए। ब्लंट यानी कोई सूक्ष्म अंतर नहीं पता चल रहा है, यानी कि वो ब्लर है कोई चीज, उसी को ब्लंट कह देते हैं। स्ट्रेट फॉरवर्ड सीधे सीधे कोई बात को कह देना, दोनों ही आपके एंटोनिम बन गए। Her poetry is known for its nuanced portrayal of complex emotions, उसकी पोएट्री जानी जाती है, poetry means collection of poems, वो जानी जाती है उसके ही नुआंस्ड यानी छोटे छोटे ऐसे अंतर को बताने के लिए जो कॉम्प्लेक्स इमोशंस होते हैं उसको शो करने के लिए यानी दिखने के लिए जानी जाती है, नुआंस यूज हो गया। इनकैप्सुलेट वर्ब की तरह इस्तेमाल होता है to express the essential features of something succinctly, किसी चीज के जो एसेंशियल आवश्यक फीचर्स हैं उनको ससिंक्ट तरीके से यानी कि सारांशित करके बता देना, यही आपका इनकैप्सुलेट है। That is summarise करना, समराइज भी यही हो गया, कंडेंस करना भी यही हो गया, बोथ are synonyms. Elaborate होता है एक्सप्लेन करना, एक्सपैंड भी होता है फैलाकर बताना, बोथ are antonyms, ठीक है। The report encapsulates the project success, report जो है प्रोजेक्ट की सक्सेस को इनकैप्सुलेट यानी कि एक्सप्लेन करके करती है, समराइज करके एक्सप्लेन करती है प्रोजेक्ट की सक्सेस को in a few key points, कुछ ही की पॉइंट्स महत्वपूर्ण बिंदुओं में इसे बताती है। क्वेस्ट आपका नाउन की तरह यूज होता है, ए लॉन्ग और आर्डुअस सर्च फॉर समथिंग, किसी चीज को लेकर एक लंबी कठिन खोज को ही हम कहते हैं दोस्तों क्वेस्ट, ये खोज हो गया। सर्च और परसूट दोनों सिनोनिम हो गए। अबेंडनमेंट का मतलब किसी को त्याग देना और सेसेशन कर देना, रोक लगा देना, त्याग देना, दोनों ही एंटोनिम हो गया। The scientist quest for knowledge was never ending, scientist की जो खोज थी नॉलेज को लेकर वो नेवर एंडिंग थी, कभी खत्म ना होने वाली थी। ओके, चलो ये वाला अपना कंप्लीट हुआ दोस्तों, ठीक है, ये हो गई वो कैप कंप्लीट। आप सुनेंगे देखो, ठीक है, वो कैप कंप्लीट होने के बाद इसकी ईडीएम पे कराता हूं मैं, ईडीएम देखो ये ईडियम नोट करेंगे, स्लाइड थोड़ी आगे पीछे और कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। देखो तो पहला ईडियम है दोस्तों turn up the heat. Turn up the heat का मतलब है इंक्रीजिंग प्रेशर और इंक्रीजिंग प्रेशर या फिर क्रिटिसिज्म, किसी के ऊपर प्रेशर और क्रिटिसिज्म को बढ़ाना, that is turn up the heat, turn up the heat. दूसरे come down heavily on. Come down heavily on का मतलब क्रिटिसाइज करना या रेप्रीमेंड करना strongly. Turn a blind eye which means deliberately ignore करना, जानबूझकर ध्यान ना देना, कुछ रॉन्ग डूइंग करते जाना। यार ये तो वो वाले का बता दिया मैंने, रुक जाओ जरा, चलो पढ़ लो। Cocking a snook at which means showing contempt and disrespect for, किसी के लिए डिसरिस्पेक्ट शो करना। दूसरे वाले editorial में, इस वाले में नहीं है, बट कोई दिक्कत नहीं, हमें तो पढ़नी है सारी। तो चलो आपने ध्यान रखा, रीडिंग करते हैं दोस्तों। रीडिंग करने में आएंगी अभी आपको कुछ कुछ, वो देखो यहां लिखी हुई है, उस पर ले आता हूं। ये है, गलती से मैंने दूसरी करा दी, कोई बात, इसको भी पढ़ लेते हैं, ठीक है। पहला है चार्ट इट्स ओन कोर्स, यानी कि खुद का, जब आप कोई काम करते हैं ना, खुद का रास्ता अपनाते हैं। To follow one's unique path, किसी का खुद का यूनिक पाथ और यूनिक स्ट्रेटेजी फॉलो करना, इसी को हम क्या कहते हैं दोस्तों, to chart its own course. दूसरा at a crucial cross roads, which means एक क्रिटिकल पॉइंट पर होना, where important decisions must be made with will, must be made that will have far reaching consequences, जिसके काफी बड़े बड़े प्रभाव होंगे, उसी को कहते हैं at a crucial cross roads. Work in progress आपने कई बार देखा होगा सड़कों पर, रोड पर बड़े बड़े बोर्ड्स में लिखा हुआ, something that is not yet finished और कंप्लीट, कोई एक ऐसी चीज जो अभी फिनिश नहीं हुई है, कंप्लीट नहीं हुई है, and it is still being worked down, उस पर अभी भी काम हो रहा है, काम चल रहा है। तो ये दोस्तों हमारे यहां पर हो गए तीन ईडियम्स। फ्रेजल वर्ब एक है that is quest, quest के साथ फॉर लगता है। फ्रेजल वर्ब क्या होता है, नए बच्चे ध्यान रखो दोस्तों, वर्ब के साथ फिक्स्ड प्रीपोजिशन लगाते हैं, यही बनता है phrasal verb. Quest for means a search और परसूट फॉर समथिंग, किसी चीज को चाह में, किसी चीज की खोज में आगे बढ़ना, यही होता है क्वेस्ट फॉर। समझ गए? ओके, चलो अब दोस्तों करते हैं रीडिंग। रीडिंग की तरफ आते हैं और इसको एक एक करके वन बाय वन पढ़ेंगे, ठीक है। तो सबसे पहला आर्टिकल जो दोस्तों जिसकी हमने वो क्या पढ़ी है ना, वो है आर्टिकल जो मैंने लिखा है। आते हैं, इसको आप पढ़ेंगे, ये आर्टिकल है, इसकी वो क्या आप लोगों ने पढ़ी है। अब इसी की रीडिंग करने का तरीका मैं आपको बताता हूं। रीडिंग करोगे आप, एक मिनट का टाइम दूंगा मैं एक स्लाइड को पढ़ने के लिए। आपके पास देखो तीन स्लाइड है, स्लाइड 1, स्लाइड 2 और स्लाइड 3, ठीक है।
अब आप खुद से पढ़ेंगे, फिर मैं आपको पढ़ाऊंगा, आप देखना what is the difference between your reading and my reading, और वहीं से दोस्तों आपका अंतर क्रिएट होगा। पढ़ने का तरीका बताता हूं सारे नए कैंडिडेट्स को, पूरा सब्जेक्ट एक साथ पकड़ना है, पूरा वर्ब एक साथ, then पूरा ऑब्जेक्ट एक साथ, then पूरा का पूरा एडिशनल इंफॉर्मेशन कॉम्प्लीमेंट एक साथ, ऐसे पढ़ने की कोशिश करना। ट्राई करो, चलो सभी लोग ट्राई करेंगे बाबू, कम ऑन। डन हो गया, वेरी नाइस। बच्चों कंफ्यूज मत हो, आप में से कुछ लोग कंफ्यूज हो रहे हैं ना कि वो क्या तो हमने editorial 1 की पढ़ी थी, पढ़ रहे हैं editorial 2। मैंने बताया ना कि वो गलत हो गया है। कहने का मतलब ये है कि editorial 2 की वो क्या पहले लिख गई थी और editorial 1 की वो क्या बाद में लिख गई है, तो कोई दिक्कत नहीं, पहले हमने 1 वाली पढ़ ली है, लिखने के ऊपर लिखा हुआ नहीं, बट इसी की editorial यही तो पढ़ा था यार। देखो पिविटल लिखा है, बाकी सब बच्चों ने पढ़ लिया, तुम लोग बस यही करते रह गए कि सर ये वाली वो क्या, वो वाली वो क्या। देखो इंटीग्रिटी यही तो पढ़ा था, पढ़ा था ना। आ जाओ, परेशान क्यों हो रहे हो? बाबा वाला आर्टिकल पहले पढ़ेंगे, बाबा वाला आर्टिकल पढ़ाऊंगा यार, इसके बाद वही पढ़ लेंगे, इतना क्यों चिंता करते हो, अभी मौज करेंगे ना। लेकिन पहले ये तो समझ लो, आर्टिकल ये वो है दोस्तों जो मैंने लिखा है, पढ़कर देखते हैं। पहले ही वर्ड हमने पढ़ा था थ्रोज, तो इन the throes of 2024, 2024 के इस पूरे के पूरे माहौल में, थ्रोज है इस माहौल में, इंपॉर्टेंट माहौल में, democracy finds itself at a crucial crossroads. Democracy को देखकर लगता है कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्रॉसरोड्स पर है, क्रॉसरोड्स मतलब इंपॉर्टेंट समय पर है। With half the globe's population poised to exercise the electoral rights, जहां पर दुनिया की आधी के अराउंड पॉपुलेशन जो है अपने इलेक्टोरल राइट्स को लेकर आगे बढ़ रही है, यानी कि इस बार वोट देगी। क्यों इस साल वोट देगी? क्योंकि इंडिया में भी इलेक्शन है दोस्तों, इंडिया के साथ साथ दोस्तों काफी सारी कंट्री में इलेक्शन हो चुके हैं और यूएस में भी इलेक्शन होने वाले हैं, तो इतनी सारी जनसंख्या, इतने सारे देश वोट देने वाले हैं, इसलिए लाइन लिखी हुई है। India hosting a quarter of these voters, in voters का एक चौथाई हिस्सा तो अकेला इंडिया का ही है। बिकम्स अ पिविटल स्टेज, इसलिए इंडिया क्या एक इंपॉर्टेंट स्टेज बन जाता है for what is arguably democracy's most rigorous examination to date, जो कि दिखाता है हमारी डेमोक्रेसी का रिगरस एग्जामिनेशन की हमारी डेमोक्रेसी जो है कितनी अच्छी है, यही तो दिखाता है हमारी डेमोक्रेसी के बारे में दिखाता है। येट उसके बावजूद भी फिर भी क्या है, as India braces for this monumental event, India इंतजार कर रहा है, वेट करता है, एक्सेप्ट करता है, बांध के रखता है, ब्रेसेस मतलब बांध के रखता है अपने मॉन्यूमेंटल इवेंट को, इस इंपॉर्टेंट इवेंट को, it's democratic credentials. लेकिन इंडिया की जो डेमोक्रेटिक क्रेडेंशियल्स है कि इंडिया का अंदर डेमोक्रेटिक प्रैक्टिसेस अच्छे से चल रही है कि नहीं हो रही हैं, जो डेमोक्रेटिक क्रेडेंशियल्स हैं, face intense scrutiny from global indices. Index को प्लूरल में इंडाइसेस कहते हैं। जो ग्लोबल लेवल पर इंडेक्स निकलते हैं उसमें इंडिया के लिए स्क्रूटनी वाली बात है, बताते हैं कि इंडिया में ये कमी, ये कमी, ये कमियां तो देखो दुनिया के बाकी देश गिनाते ही रहते हैं, तो वही गिना रहे हैं, जिससे कि क्या हो रहा है, casting a shadow over its democratic integrity. India की डेमोक्रेटिक इंटीग्रिटी पर सवाल उठ जाता है। कास्ट अ शैडो का मतलब डाउट उठ जाता है, सवाल उठ जाता है किसी के ऊपर, तो उसी को कहते हैं cast a shadow. Okay, the V-Dem, ये नेम है आपका, ये नेम है वीडेम इंस्टीट्यूट की कैरेक्टराइजेशन आई है ऑफ इंडिया को लेकर एज अ सीवियर ऑटोक्रेटाइजर। इंडिया को बोल दिया है कि इंडिया क्या है, सीवियर ऑटोक्रेटाइजर है। बहुत सारे लोग वीडियो भी बनाते रहते हैं, ऑटोक्रेटिक कंट्री है, देख रहे होगे आजकल, मैं भी देख रहा था यूट्यूब पर, है ना, अब नाम नहीं ले सकते, बड़े बड़े यूट्यूबर है, कहते हैं इंडिया ऑटोक्रेसी में पहुंच चुका है, ऑटोक्रेट है इंडिया, है इंडिया ऑटोक्रेट है कि नहीं? इंडिया में रहो तब पता चलेगी। सही बात है, इंडिया के बाहर रह के वीडियो बना के पता चलती है क्या? तो ऐसी इसी तरीके की ग्लोबल लेवल पे लोग आके बनाते हो, कहते हैं इंडिया को ऑटोक्रेटाइजर कह देते हैं। अब ऐसे करने से क्या होगा, इंडिया की वैल्यू खराब हुई कि नहीं हुई? सबकी, हमारी और आपकी सबकी वैल्यू खराब होती है। The downgrade by several other indices, और भी कई सारे इंडाइसेस आए वो भी इंडिया को डाउनग्रेड कर देते हैं। जब ऐसा होता है, paint a concerning picture of India's democratic health, तो इंडिया की डेमोक्रेटिक हेल्थ का मतलब जो डेमोक्रेसी है उसके लिए एक कंसर्निंग पिक्चर दिखाता है, कंसर्निंग एक कंसर्न दिखाते हुए बताता है। These indices, अब ये जो इंडाइसेस आई हैं, while striving for a comprehensive appraisal of democracies worldwide, ये दिखाती हैं पूरी दुनिया भर में क्या कॉम्प्रिहेंसिव अप्रेजल है, कहने का मतलब आकलन है इन डेमोक्रेसीज का पूरी दुनिया भर में, इसको बताती हैं। इनएडवर्टेंटली यानी कि अनजाने में, अनजाने में ये इंट्रोड्यूस कर देती हैं बायसेस। कई बार ये एक तरफा जो है रिपोर्ट छाप देते हैं। आप कई बार देखते हो वर्ल्ड लेवल पर चीजें कई बार एक तरफा हो जाती हैं, that may not fully capture the on ground realities of governance, जो कि गवर्नेंस की ऑन ग्राउंड रियलिटी को नहीं कैप्चर करती।
अब आप देखो यार, यूएस सपोर्ट करे जा रहा है। कल हमने आर्टिकल में पढ़ा था इजराइल का, जहां इजराइल लगातार हमले करे जा रहा है, 32,000 लोग मारे गए हैं गाजा में, आपने कल पढ़ा था ना। बावजूद इसके वो यूएस में बैठे हुए जो पत्रकार हैं, यूएस में बैठे हुए जो लोग हैं लिख रहे हैं, वो यूएस प्रेसिडेंट के बारे में नहीं लिख रहे होंगे। अब उनको डेमोक्रेसी, अब उनको ह्यूमन राइट्स कुछ याद नहीं आ रहा होगा, आंख बिल्कुल बंद करके वहां पर घूम रहे होंगे, बाकी दुनिया भर के लोग लिख रहे हैं। तो असल में क्या है कि लोग कई बार बायस हो जाते हैं जानबूझकर, कई बार बायस हो जाते हैं इनएडवर्टेंटली। मैंने तो यहां इनएडवर्टेंटली लिखा है, कोई जानबूझकर नहीं लिखा है। कई बार होता है क्या है कि लोग बायस हो जाते हैं, समझना पड़ता है, तो वो समझने वाली बात को मैंने यहां लिखा हुआ, कल वाली बात को ध्यान में रखते हुए। इंडियाज प्रपोज्ड एंडेवर, इंडिया ने जो प्रपोजल दिया है कोशिश का, to craft its own democracy, India अपनी खुद की डेमोक्रेसी जो है वो क्राफ्ट करेगी, खुद की डेमोक्रेसी इंडेक्स क्राफ्ट करेगी, रिपोर्ट बनाएगी, स्पीयर हेडेड जिसको अगुवाई की जाएगी किसके द्वारा, by the Observer Research Foundation के द्वारा, है ना। एमर्जेस एज अ रेस्पॉन्स, और ये लगता है कि ये रेस्पॉन्स के तौर पर इंडिया कर रहा है टू these critics, कि जो क्रिटिक्स हैं क्रिटिक्स के रेस्पॉन्ड में इंडिया ऐसा कर रहा है। ये करके हमने दोस्तों पढ़ लिया, सबको समझ में आया ना बाबू यहां तक? अच्छा, अब आप फिर से पढ़ेंगे, यहां से फिर से एंड तक पढ़ेंगे, 1 मिनट का टाइम है। जो तरीका मैंने बताया है पढ़ने का, सेम तरीके को आप दोस्तों इंप्लीमेंट करिएगा, ठीक है? Do it, come on. चलो डन हुआ, ठीक है। रोशन, वो एक बार वो रिपोर्ट है ना, मैं देखता हूं जो आई है ना अभी आईआईटी बॉम्बे वाली, 35% स्टूडेंट्स है are not getting job. चाहो तो आप मेरे को एक बार व्हाट्सएप भी कर देना, ठीक है, मैं उस पर बेस्ड एक आर्टिकल लिखता हूं कल के लिए, ठीक है। जिसको कभी कोई ऐसी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन लगती हो, जैसे कई बार मुझसे छूट भी जाती है, मैं ढूंढता हूं ना, कई बार छूट भी जाती है, मेरे को लगता है अगर आपको एजुकेशन वाली कोई मिलती चली जाए ना, मेरे को तुरंत व्हाट्सएप कर दिया करो इस नंबर पर 7983452026, ठीक है, ओके। चलो जरा अब हम इसे पढ़ते हैं, क्या इसको समझ में आ रहा है? ये नंबर मेरा है, नोट करके रख लेना। चलो, पढ़ते हैं ओके, यहां से this move, <clears throat> ये जो मूव है देखो, this move reflects a growing dissatisfaction. अब जब इंडिया ने ये मूव दिया है तो ऑब्वियसली ये डिससेटिस्फैक्शन ही दिखता है विद इंटरनेशनल पैरामीटर्स के साथ कि इंटरनेशनल लेवल पे जो इंडेक्स बनाया है उससे इंडिया सेटिस्फाइड नहीं है, सही बात है, है ना। तो ये दिखाता है international parameters perceived as misaligned, और ऐसा माना जाता है कि मिसअलाइंड है with India's democratic ethos and reality, कि इंडिया की जो डेमोक्रेटिक इथोस है, इंडिया की जो रियलिटी है उससे अलाइनमेंट ही नहीं दिख रहा है, यानी कि गलत है जो रिपोर्ट आ रही है, यही तो दिखता है। ओके ठीक है। हाउएवर, हालांकि जो ये जर्नी है to a more equitable assessment और इक्विटेबल आकलन हो, असेसमेंट ऑफ डेमोक्रेसी का, is not without its pitfalls, बिना इसके पिटफॉल्स के नहीं है, यानी कि बिना इसकी परेशानियों के नहीं है जिनसे जूझना पड़ेगा, चैलेंजेस के नहीं है। The challenge lies, और जो चैलेंज है वो कहां लाई करता है, इन क्राफ्टिंग एन इंडेक्स, एक ऐसा index banana that transcends the limitations of its predecessors, जो इससे पहले भी जो बनी हुई है इंडेक्स उन सबको ये पार कर जाए, ensuring a balanced and nuanced representation of India's democratic landscape. ये ध्यान में रखते हुए कि इंडिया का जो डेमोक्रेटिक लैंडस्केप है उन सबको बताया जाए, वो भी नुआंस्ड और बैलेंस तरीके से, एक छोटी छोटी इंफॉर्मेशन है वो भी बताई जाए। The endeavor, जो कोशिश है to establish a high degree of concept measure consistently, कि एक हाई लेवल की कॉन्सेप्ट मेजर कंसिस्टेंसी को दिखाया जाए, एंड एज एडवोकेटेड, जिसको एडवोकेट यानी कि सपोर्ट किया जाता है स्कॉलर्स के द्वारा, underscores the complexity of encapsulating democracy, ये बताती है कि डेमोक्रेसी को किस तरीके से ब्रीफली एक्सप्लेन किया जाएगा इन अ सिंगुलर मेजर में। कहने का मतलब ये है जब ये रिपोर्ट आएगी तो उस रिपोर्ट में ही तो डेमोक्रेसी के बारे में अच्छे से बताया जाएगा, तो ऐसी डेमोक्रेसी होनी चाहिए, ऐसी ये रिपोर्ट होनी चाहिए। एज the world watches, पूरी दुनिया देखती है, the creation of an indigenous democracy index, कि कोई एक ऐसी डेमोक्रेसी इंडेक्स बनाना जो इंडिजिनस है, इंडिजिनस मतलब खुद ही बना रहे हैं, स्वदेशी है, by India is not merely an academic exercise. ये सिर्फ एक एकेडमिक एक्सरसाइज नहीं है कि सिर्फ पढ़ लिया समझ लिया, सिर्फ यही नहीं है, but a statement of intent, बल्कि स्टेटमेंट ऑफ इंटेंट है। स्टेटमेंट ऑफ इंटेंट कहते हैं कि असल में आप चाहते भी क्या हैं। जैसे आपने कहा कि मैं बहुत अच्छा व्यक्ति हूं, मैं अच्छे काम करता हूं, मैं अच्छा ही करता हूं, तो असल में आप हो कि नहीं हो तो बात की बात है, लेकिन असल में आपकी इंटेंशन तो यही है ना कि आप ऐसा होना चाहते हैं या ऐसा दिखाना चाहते हैं। आप हैं कि नहीं है वो तो यार पता चलता है जब आपके बारे में ज्यादा और जाना जाए। सही बात है। तो ये इसी को बोलते हैं हम स्टेटमेंट ऑफ इंटेंट। और क्या बताता है, it signifies India's determination, ये बताता है इंडिया का दृढ़ निश्चय to assert its democratic identity, जहां इंडिया अपनी डेमोक्रेटिक आइडेंटिटी को ऐसे असर्ट यानी ऐसे क्लेम करता है ऑन इट्स ओन टर्म्स की हमारे हिसाब से है, चैलेंजिंग the prevailing narratives, जो चारों तरफ नैरेटिव्स बने हुए अलग अलग कंट्रीज के द्वारा, शेप्ड बाय एक्सटर्नल असेसमेंट्स, उन सबको ये चैलेंज करता है, जो किससे बनते हैं? एक्सटर्नल असेसमेंट से। एक्सटर्नल असेसमेंट्स मतलब बाकी सारे लोगों के द्वारा। Okay, while global democracy indices offer valuable insights, जो ग्लोबल इंडाइसेस हो गए, ग्लोबल इंडाइसेस क्या हो गए? ग्लोबल लेवल पे जो अभी रिपोर्ट आई वो हमें वैल्यूएबल इंसाइट्स तो देते हैं इनटू ग्लोबल डेमोक्रेटिक ट्रेंड्स में कि ग्लोबल लेवल पर क्या ट्रेंड चल रहा है डेमोक्रेसी का। The quest for a more representative and equitable measure, लेकिन जो खोज है कि और रिप्रेजेंटेटिव और इक्विटेबल मेजर लिया जाए is both, वो जरूरी है, नेसेसरी भी है और टाइमली यानी समय से भी जरूरी है। India's initiative to chart its own course, India का जो इनिशिएटिव है वो खुद का रास्ता बनाएंगे इन इवैल्यूएटिंग डेमोक्रेसी, डेमोक्रेसी को समझने में, इवैल्यूएट करने में, underscores the dynamic and evolving nature of democratic governance itself, ये बताता है खुद के डेमोक्रेटिक गवर्नेंस के खुद के नेचर को बताता है। रिमाइंडिंग अस, जो हमें याद दिलाता है, the democracy in all its form, अपने हर एक फॉर्म्स में जो डेमोक्रेसी है remains a work in progress, वो एक वर्क इन प्रोग्रेस बनी हुई है। अब एक बात बताइए, किसी कंट्री में आप कह सकते हो कि जो डेमोक्रेसी एकदम परफेक्ट है, हमेशा वर्क इन प्रोग्रेस बनी रहेगी, क्योंकि जैसे जैसे समय आएगा वैसे वैसे जरूरतें बदलती जाती हैं। जब जरूरतें बदलती हैं तो नियम बदलते हैं, उनके अनुसार बाकी चीजें भी बदलती हैं। And this is exactly happened here, और यहां भी बिल्कुल वैसा ही हुआ है। अच्छा, आपने इस पूरे को पढ़ लिया, इस पूरे को पढ़ने के बाद आपके सामने एक टोन आती है, टोन वाला क्वेश्चन आता है। देखो ये वाले क्वेश्चन को मैंने थोड़ा सा यहां लगेगा, यहां आएगा, यही क्वेश्चन अपना इधर आ गया, ठीक है। अब बताना, क्वेश्चन आपने समझा है, what is the primary tone of the passage regarding India's efforts to create its own democracy index. खुद का ओन डेमोक्रेसी इंडेक्स क्रिएट करने में क्या राइटर की टोन है, मैंने लिखा किस तरीके से, क्या मैं डिफेंड कर रहा हूं, क्या कोई ऐसा हो रहा है कि गलत है बेकार है, मैं जबरदस्ती डिफेंड कर रहा हूं कि नहीं नहीं ठीक है बना लिया बढ़िया बढ़िया, हमारी इमेज खराब हो जाएगी वरना, या स्केप्टिकल हूं, या मैं खुद ही डाउटफुल हूं कि इंडिया ने खुद की अपनी रिपोर्ट बनाएगा तो मैं डाउटफुल हूं क्या, स्केप्टिकल हूं, या मैं ऑप्टिमिस्टिक हूं, ऑप्टिमिस्टिक का मतलब आशावादी हूं, या मैं ऑब्जेक्टिव हूं। ऑब्जेक्टिव होता है जब किसी एक पॉइंट को लेकर हम डिस्कशन कर रहे होते हैं पूरा, ये क्रिटिकल हूं, मैं क्रिटिसाइज कर रहा हूं। What should be the tone, आपने खुद समझा है। ऑप्शन सी इसका आंसर आ रहा है, let's see सी इसका आंसर है कि नहीं। वाओ वेरी नाइस, बहुत बढ़िया, तालियां हो जाए आप सबके लिए। ये बताता है कि आपने बहुत ध्यान से, आपने फोकस से पढ़ा है editorial number 1। Now let's move to the editorial number 2, जिसकी आप बात कर रहे थे पतंजलि, अब हम उसको पढ़ेंगे। यहां तक लेके सब लोग सीखते चले गए हैं। मुझे आप सबसे चाहिए एक लाइक बटन पे प्रेस, एवरीवन थम्स अप आता है दोस्तों तो सेशन की वैल्यू बढ़ती है। आप लोग देखते हो editorial में जब मैं ये पढ़ाता हूं, मैं खुद लिखता हूं एक editorial आपके लिए, और मैंने आपसे कल बोला भी था कि मैं लिखूंगा, तो आज दोस्तों लिखकर भी आपको मिल गया है। साथ के साथ दोस्तों आज इसके क्विज भी आपको मिलेंगे।
तो आज इसके क्विज भी मिलेंगे, क्विज भी बना दिए मैंने, आप क्विज भी सॉल्व कीजिएगा। मैं लिंक शेयर कर दूंगा टेलीग्राम पर। <clears throat> आप में से जो नए बच्चे हैं टेलीग्राम पर नहीं है वो आ जाना। ऐसे मेरा नाम लिखना विशाल परिहार टेलीग्राम, ठीक है, ऐसे करके लिखना। तो सिर्फ यही टेलीग्राम चैनल है, सिर्फ इसी को ज्वाइन करना, ज्वाइन कर लेना। और दोस्तों आपको मैं लिंक दे दूंगा, हर दिन पीडीएफ भी दे देता हूं, तो वो आपको वहां पर मिलती जाएगी। इसका बेनिफिट आप लोग उठाइए, ठीक है, बढ़िया है ना। आ जाइए अगले आर्टिकल को पढ़ते हैं, उसके इस टाइटल से मत जाना, टाइटल वही गलत हो गया। अगले आर्टिकल की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। देख ले रहा हूं कितने थम्सअप आए हैं, थम्सअप आ नहीं पा रहे हैं सबके, क्या बात है। <clears throat> मुझे लगता है यूट्यूब को फोन करके पूछना पड़ेगा कोई एरर आ रहा है क्या, क्योंकि आप लोग तो थम्सअप पे प्रेस कर ही रहे हो। हाँ, कम से कम 450 बच्चे देख रहे हैं तो 450 थम्सअप तो आने चाहिए, सही बात है ना। आप लोगों ने थम्सअप पर प्रेस तो किया है, झूठ तो बोलते नहीं हो, जो चीज पसंद आती है उस पर थम्सअप करते तो हो, है ना। आ नहीं रहा है कुछ, यूट्यूब का ग्लिच आ रहा होगा, वो इंजीनियर्स हैं, वो इतने कहाँ उनमें बुद्धि बुद्धि है ना, तो उनको सही करवाना पड़ेगा। आप टेंशन नहीं लो, मुझे पूरा भरोसा है आप पर है। थम्सअप पे प्रेस कर रहे हो, बिल्कुल प्रेस किया आपने, बिल्कुल बिल्कुल प्रेस किया है, झूठ तो कभी नहीं बोलते आप, आप पर मुझे ज्यादा भरोसा है। मैं कह दूंगा यूट्यूब से, ठीक है, कि अपना यूट्यूब ठीक कर लो। हमारे बच्चे लाइक बटन में प्रेस करते हैं, बताओ लाइक ही नहीं आता है, ठीक है, सुधर जाओ, थम्सअप पे प्रेस कर दो यार, इतना बढ़िया सिखा रहा हूं। दूसरों की वीडियो पे तो कर देते हो, मैंने देखा है पड़ोसियों की वीडियो पे, पुनीत सर कहते हैं पड़ोसियों की वीडियो पे लाइक कर दो, लगता है तुम कर ही आए क्या, क्यों कर दो भाई थम्सअप, आ जाओ। ये आर्टिकल है हमारा रामदेव बाबा जी के ऊपर, पढ़ेंगे पूरा आर्टिकल, समझेंगे, है ना, और एक एक करके सारे वर्ड को सीखेंगे और कुछ सीख भी लेकर जाएंगे इस आर्टिकल से, ठीक है। पहला वर्ड है दोस्तों ओवरराइड, वर्ब की तरह यूज होता है, which means to use authority to reject और कैंसिल। जब अथॉरिटी क्या करे, किसी नियम को, डिसीजन को या व्यू को कैंसिल कर दे या रिजेक्ट कर दे, उसी को ओवरराइड कहते हैं। अधिकार पूर्वक रद्द करना ओवरराइड है, इसी को ओवररूल कहा जाता है, इसी को एनल कर देना कहा जाता है। अपहोल्ड, जो चीज जैसी है वैसी बने रहे, वो अपहोल्ड होता है, कंफर्म होता है, दोनों एंटोनम हो गया। The president has the power to override a veto from Congress. President के पास पावर होती है कि वो ओवरराइड कर सकते हैं कोई भी, जैसे फॉर एग्जांपल कांग्रेस की तरफ से वीटो पावर का इस्तेमाल हुआ कि नहीं ये ऐसा होगा ऐसा होगा, उसको भी अगर कोई ओवरराइड कर सकता है तो वो कौन है, प्रेसिडेंट। एग्जाम्पल के तौर पर हमने यहां पर लिखा, ये कांग्रेस का मतलब दोस्तों ये मत समझना कि अपने देश की बीजेपी कांग्रेस नहीं, यूएस वाला एग्जाम्पल लिया है मैंने, ठीक है।
इससे पहले कि आप में से कोई भड़क जाए, ऐसा वो नहीं है कांग्रेस, ठीक है। कंटेम्प्ट है नाउन के तौर पे इस्तेमाल होता है, which means the feeling that a person or a thing is beneath consideration. कोई एक ऐसी फीलिंग आना कि कोई पर्सन या कोई चीज जो है बीनीथ कंसिडरेशन है, यानी कंसिडरेशन से भी नीचे है, उसे समझा ही नहीं जा रहा है, उसको वैल्यू ही नहीं दी जा रही है, वर्थलेस है, डिजर्विंग स्कॉर्न। स्कॉर्न होता है क्रिटिसिज्म, जिसको क्रिटिसिज्म डिजर्व करता है, यानी कोई चीज अवमानना है उसी को कंटेम्प्ट कहते हैं। डिसडेन करना, स्कॉर्न करना, क्रिटिसाइज करना, डिसरिस्पेक्ट करना, ये सिनोनिम हो गया। रिस्पेक्ट करना, एडमिरेशन करना एंटोनिम हो गया। He showed his contempt for his job by doing it very badly. He ने अपना कंटेम्प्ट दिखाया अपने उस काम को बहुत बुरी तरह से करके, ये उसने डिसरिस्पेक्टफुल दिखाई, हमने देख लिया। परजुरी आपका नाउन की तरह यूज होता है दोस्तों। Perjury which means the offence of wilfully telling an untruth, जानबूझकर किसी को झूठ बताना, अनट्रुथ बताना, इन अ कोर्ट, वो भी कोर्ट में, after having taken an oath और अफर्मेशन। जब एक बार आपने ओथ ले ली है कि जो भी कहूंगा सच कहूंगा, सच के सिवा कुछ नहीं कहूंगा, और फिर आपने तुरंत झूठ बोल दिया, है ना? इसी को क्या बोलते हैं दोस्तों? परज्यूरी करना कहते हैं, झूठी शपथ लेना कहते हैं दोस्तों। ऐसे ध्यान रखना। फॉल्स टेस्टिमनी हो गई या फिर लाइंग अंडर ओथ, ओथ के अंदर भी आपने झूठ बोल दिया, ट्रूथफुलनेस इसका एंटोनम बन जाएगा, ऑनेस्टी इसका एंटोनम बन जाएगा, ठीक है। तो witness was charged with perjury, जो विटनेस था उसके ऊपर आरोप लगा परजुरी का, क्यों? For lying about her whereabouts, क्योंकि उसने अपने वेयरअबाउट्स के बारे में झूठ बोला। वेयरअबाउट्स का मतलब हो जाता है सामान, उस किसी व्यक्ति का जो आज सामान है उन सब सामान को हम वेयरअबाउट्स बोलते हैं, उसके बारे में उसने झूठ बोला इस वजह से। ओके, पैनेशिया नाउन की तरह यूज होता है, a solution और remedy for all difficulties और डिजीजेस। सभी डिफिकल्टीज, सभी डिजीजेस के लिए पेनेशिया यानी कि रामबाण होना, इसी को रामबाण कह देते हैं। सभी डिजीजेस के लिए क्या है, एक कोई इलाज। तो जैसे कोरोनिल आई थी ना, तो बाबा रामदेव ने कहा था कि जो कोरोनिल है वो कोविड-19 की और वायरस का इलाज है। ये जो था वो झूठा क्लेम था, इसी की बात हो रही है। सो पेनेशिया हो गया क्योर ऑल और यूनिवर्सल रेमेडी होना, दोनों ही सिनोनिम बन गया। ये डिजीज हो गया, एलिमेंट हो गया, दोनों ही एंटोनम हो गया। Technology is not a panacea for all our problems, सभी प्रॉब्लम्स का जो सोल्यूशन है वो टेक्नोलॉजी नहीं है। ओके, एफिडेविट नाउन की तरह यूज होता है, which means a written statement होता है, कंफर्म बाय ओथ या फिर अफर्मेशन, या तो ओथ के लिए लिया आपने, अफर्मेशन कर लिया, for use as evidence in court, उसी को कोर्ट में एविडेंस के तौर पर यूज करते हैं। आप सब लोग कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो, आपके साथ कई बार ऐसा हो जाता है, मैं देखता हूं स्टूडेंट ने फॉर्म भरा जब एप्लीकेशन फॉर्म, तो उसमें या तो डेट ऑफ बर्थ गलत लिख दी, नाम की स्पेलिंग को थोड़ी सी गलत हो गई है, कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत गलत हो गया, चेंज हो गया।
तो उसको सही कराने के लिए परसेंटेज गलत लिख दिए, तो आप एक एफिडेविट जाके बनवाते हो तहसील में जाकर, वो एफिडेविट यही होता है जिसमें आप रिटर्न में लिखते हो कि वो जो पहले एप्लीकेशन फॉर्म में भरा था वो मुझसे खुद से गलती हो गई है और ये रियल है मेरा, और वो जो लॉयर है वो स्टैंप लगाकर उसको सत्यापित कर देता है, तब फिर वो एफिडेविट आप जाकर लगाते हो अपने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जब होता है तब। तो वही एफिडेविट है, कुछ और नहीं है। हमने कहा डिक्लेरेशन भी बोलते हैं उसे, स्वोर्न स्टेटमेंट भी बोलते हैं, यानी कि शपथ लिया गया स्टेटमेंट है। मना कर दिया तो डिनायल है, रिफ्यूटेशन भी होता है, मना कर देना, both are antonyms. The witness submitted an affidavit to the court detailing what she had seen. Witness ने सबमिट किया अपना एफिडेविट कोर्ट में, ये डिटेल देते हुए कि क्या उसने देखा था, ऐसे करके इस्तेमाल हो गया। डिस्पेल वर्ब की तरह यूज होता है, मेक अ डाउट, फीलिंग और बिलीफ डिसअपियर। किसी डाउट, फीलिंग या फिर किसी बिलीफ को डिसअपियर कर देना, गायब कर देना, दूर कर देना, डिस्पेल हो जाता है, उसी को हम डिसिपेट कहते हैं, उसी को हम डिस्पर्स कहते हैं। Both are synonyms. Accumulate होता है इकट्ठा कर लेना, गैदर होता है इकट्ठा कर लेना, both are antonyms. The sunshine did little, sunshine ने थोड़ा सा ही काम किया to dispel the gloom that hung over the proceeding, जिसने प्रोसीडिंग्स को हंग ओवर कर दिया यानी कि रोक दिया, ऐसे करके उसने काम इस्तेमाल किया, दूर करने का इस्तेमाल हुआ। कॉम्प्लिसिट एडजेक्टिव है, जब एक व्यक्ति किसी के साथ अपराध में मिला हुआ है तो वो कॉम्प्लिसिट है, involve with others in an illegal activity या फिर रॉन्ग डूइंग, अपराध में सहभागी होना ही कॉम्प्लिसिट है। इसी को हमने लिखा इन्वॉल्व होना, इसी को हमने लिखा कनाइविंग होना, बोथ are synonym. Innocent होना, अनइन्वॉल्व होना, both are antonyms. She was complicit in the cover up of the scandal, वो जो थी स्कैंडल को छुपाने के लिए इसमें सहभागी थी, ऐसे इस्तेमाल इसका हो गया। पीनल एडजेक्टिव की तरह यूज होता है, रिलेटिंग टू, यूज फॉर और prescribing the punishment of offenders under the legal system. Legal system के अंतर्गत जो भी दंड निर्धारित है वो दंड देना, तो दंडात्मक जो चीजें हैं वही पीनल हो जाता है। जैसे हमने प्यूनिटिव बोल दिया इसी को, करेक्टिव बोल दिया इसी को। आपने टर्म सुना होगा प्यूनिटिव एक्शन लेना, यानी किसी के खिलाफ दंडात्मक का कोई काम करना, या करेक्टिव एक्शन लेना, करेक्टिव मेजर लेना। तो इसी को दोस्तों दोनों सिनोनिम यूज हो गया। रिवॉर्डिंग हो गया, किसी ने कुछ अच्छा काम किया तो उसको कुछ आपने बेनिफिट पहुंचाया तो वो रिवॉर्डिंग हो गया, ये कॉम्पनसेटरी हो गया, दोनों ही आपके एंटोनिम हो गए। He was transferred to a penal institution to serve his sentence. अपना सेंटेंस, अपनी सजा को सर्व करने के लिए पीनल इंस्टीट्यूशन उसे भेजा गया। पीनल इंस्टीट्यूशन जेल को ही कहा जाता है। किसको कहा जाता है? जेल को। डेनिग्रेट वर्ब की तरह यूज होता है। क्रिटिसाइज अनफेयरली, डिस्पैरेज यानी डिसरिस्पेक्ट करना किसी की या अनफेयर तरीके से क्रिटिसाइज करना, बदनाम करना, that is denigrate. इसी को कहते हैं बीलिटल करना, डिस्पैरेज करना सिनोनिम है। प्रेज हो गया तारीफ करना, कमेंट भी हो गया तारीफ करना, एंटोनिम है। The actor complained, actor ने कंप्लेन की that the, <clears throat> ऐसे पढ़ो, the actor complained that the tabloid had denigrated his character, कि जो टेबलॉइड थे यानी बाकी जो लोग थे वहां पर, उन्हीं को टेबलॉइड कहते हैं, जो वहां पर उपस्थित थे, उन्होंने उसके कैरेक्टर की डेनिग्रेट की यानी कि बदनाम किया उसके कैरेक्टर को।
डेरिड है वर्ब की तरह यूज होता है, डेरिडेड हो गया सेकेंड फॉर्म है। एक्सप्रेस कंटेम्प्ट फॉर, मजाक उड़ा देना, उपहास करना, रिडिक्यूल करना, मॉक करना, रिडिक्यूल करना सिनोनिम है। प्रेस करना, रेस्पेक्ट करना एंटोनिम हो गया। His backwoods manners जो थे वर डिराइडेड थे by the more refined countries के, मोर रिफाइंड कोटरीज के द्वारा, यानी कि और ज्यादा रिफाइंड कोटरीज थे उनके द्वारा क्या किया गया, उसके मैनर्स का मजाक उड़ाया गया, उसके तरीकों का मजाक उड़ाया गया। टेसिट एडजेक्टिव है which means understood, किसी चीज को समझ लेना, अंडरस्टूड और implied without being stated openly, बिना ओपनली कहे किसी बात को समझ लेना ही टेसिट कहलाता है। इंप्लिसिट और अंडरस्टूड, कोई चीज ऑलरेडी समझ में आ रही है तो वो इंप्लिसिट है, अंडरस्टूड है, सिनोनिम हो गया। एक्सप्लिसिट बताना, स्टेट यानी कहना, दोनों एंटोनिम हो गए। There was a tacit agreement, एक टेसिट अग्रीमेंट था, यानी बिल्कुल अंडरस्टूड वाला अग्रीमेंट था, that he would not enter the competition, कि वो कंपटीशन में एंट्री नहीं करेगा, ये एक अग्रीमेंट में था बात। चलो कंप्लीट हुआ, ये ईडियम तो हम लोग पढ़ चुके हैं, फ्रेजल वर्ब यहां है नहीं। आप सीधा रीडिंग की तरफ आएंगे दोस्तों, आप दोस्तों रीडिंग करेंगे सारे लोग, ठीक है। देखो यहां से पढ़ेंगे, ठीक है। पढ़ने का टाइम मैं दे रहा हूं, दूंगा वही 1 मिनट। स्लाइड 1, स्लाइड 2, स्लाइड 3, ठीक है। 1 मिनट का टाइम लेंगे, जैसे पहला वाला पढ़ा था वैसे सेम पढ़ना है, कम ऑन, ठीक है।
डन हुआ दोस्तों, समझ में आया? आइए समझते हैं। In February this year में the Supreme Court of India issued a contempt notice against Patanjali Ayurveda. Contempt notice issue किया अगेंस्ट पतंजलि आयुर्वेद, किस लिए? For publishing misleading advertisements. Misleading advertisements क्योंकि पब्लिश किए पतंजलि ने, that were in direct violation, वो भी ऐसे थे जो वायोलेशन में थे, किसके? Of the Drugs and Magic Remedies Objectionable Advertisement Act 1954 and its rules, इनके नियमों के खिलाफ थे। डिस्पाइट the company's assurance, बावजूद इसके कि कंपनी ने एश्योरेंस दिया था टू the court, court को in November last year November में, that it would not do so, कि कंपनी ऐसा नहीं करेगी। कोर्ट के निकलने के बाद इन्होंने फिर से वैसा करना शुरू कर दिया, ये दिक्कत हुई। ऑन ट्यूसडे, ट्यूसडे वाले दिन क्या हुआ, the apex court, apex मतलब होता है सर्वोच्च यानी कि supreme court, apex court turn up the heat, फिर से वो गुस्सा हुई by threatening Patanjali को फाउंडर बाबा रामदेव। इनको उन्होंने बताया, थ्रेटन भी किया कोर्ट ने कि तो बहुत गलत कर रहे हो। क्यों? क्योंकि बाबा रामदेव ने विद पेरजरी प्रोसीडिंग्स इन्होंने करी है। पेरजरी प्रोसीडिंग्स का मतलब शपथ ले ली और फिर झूठ किया, झूठ बोला। In addition to contempt, contempt के अलावा ये भी किया, कॉन्टेम्प्ट मतलब वायोलेशन तो यहां किया है, उसके अलावा इन्होंने परजरी प्रोसीडिंग्स भी करी है। कैसे? The two member bench again came down heavily, दोबारा इन्होंने डांट फटकार लगाई ऑन the government, government पर, और this time for turning a blind eye. इस बार गवर्नमेंट पे क्यों डांट फटकार लगाई कि तुमने बिल्कुल ध्यान नहीं दिया, ऐसा लग रहा है टर्न अ ब्लाइंड आई कर दिया। टर्न अ ब्लाइंड आई का मतलब इग्नोर कर दिया है। When the company was promoting its products, जब कंपनी अपने प्रोडक्ट्स को प्रमोट कर रही थी एज अ पेनिशिया कि ये तो पूरा तरीके से क्योर है during the COVID-19 pandemic, COVID-19 pandemic के द्वारा, in blatant violation of the act, ये तो एक्ट का पूरी तरीके से वायोलेशन है। While the court has asked the government, court ने गवर्नमेंट से कहा है to file an affidavit, एक एफिडेविट बना के फाइल करो टू डिस्पेल the impression, जहां पर ये इंप्रेशन आप बता रहे होंगे that it was complicit, कि ये आप सबकी मिली भगत थी, जानबूझकर ऐसा किया गया था। The fact is that the government did almost nothing. Fact ये गवर्नमेंट ने ऑलमोस्ट कुछ भी नहीं किया टू इन्फॉर्म the people, लोगों को इन्फॉर्म करने के लिए that Coronil was not a cure, कि कोरोनिल जो थी वो क्योर नहीं थी फॉर कोविड-19 के लिए। हालांकि आप सबको पता तो है इंटरनेट के माध्यम से, बट गवर्नमेंट ने ऐसा क्लैरिफाई नहीं किया कि जो कोरोनिल थी was not a cure for COVID-19 as claimed by the company in June 2020, जो कि कंपनी के द्वारा क्लेम किया गया जून 2020 में। But only a supporting measure, बस एक सपोर्टिंग मेजर थी एक तरीके का इम्यूनिटी को बूस्ट करने के लिए इन कोविड-19 में, नथिंग मोर दैन एनीथिंग, कुछ उससे अलावा कुछ और था ही नहीं। बट वो उस तरीके से एक तरीके से बताया जा रहा था, एक्सप्रेस किया जा रहा था, जो कि पूरी तरीके से गलत था। सही बात है। तो हमने यहां तक बनाया, अब आप दोस्तों यहां से फिर से पढ़ेंगे, ठीक है, <clears throat> पढ़िए।
चलो डन हुआ। देखो अब एक तो इनकी एक वायोलेशन तो यहां था 2020 में। इन फैब 2021 में क्या हुआ, the presence of Harshvardhan, Harshvardhan इनकी प्रेजेंस में उस वक्त कौन थे वो, then का मतलब उस वक्त, then का मतलब उस वक्त, उस वक्त कौन थे, यूनियन हेल्थ मिनिस्टर थे वो। तो यूनियन हेल्थ मिनिस्टर के साथ, अरे हेल्थ मिनिस्टर हो आप, along with Union Minister Nitin Gadkari at a press conference में जो ऑर्गेनाइज की गई बाय पतंजलि, उसमें प्रमोट किया गया कोरोनिल को। और कोरोनिल को प्रमोट करना गलत बात नहीं है, प्रमोट किया जाए, बट उसमें जो क्लेम किया गया क्लेम में गड़बड़ थी। Made the company's claim sound very credible. और जब ऐसे लोग साथ में थे तो कंपनी की जो बात है वैल्यू, तो वैल्यू ऑटोमेटिकली बढ़ जाती है, लोगों का भरोसा बढ़ जाता है कि यार बिल्कुल सही कह रहे होंगे, यूनियन हेल्थ मिनिस्टर भी है, है ना। तो अच्छा, emboldened by the absence of penal action. अब इन सारी चीजों को कोर्ट ने क्या किया, जोड़ा कि इनके ऊपर पेनल्टी लगनी चाहिए, पीनल एक्शन होना चाहिए बाय the courts और the government के द्वारा भी होना चाहिए फॉर the false claim, कि जो फॉल्स क्लेम किया गया है that Coronil could cure COVID-19 को, जो कोरोनिल है कोविड-19 क्योर कर देगी, फॉल्स क्लेम था। The company went on an advertisement spree. Advertisement spree का मतलब स्वतंत्र रूप से एडवर्टीजमेंट लगातार लगातार करते चली गई, फिर भी कंपनी करते चली गई। इन 2022 में ये क्लेम कर रहे थे that its product could cure, कि इनका जो प्रोडक्ट है वो क्योर कर सकता है मैनी नॉन कम्युनिकेबल डिजीजेस को एंड कंडीशंस को वो क्योर कर सकता है, बल्कि ऐसा कुछ था ही नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं था। The advertisements also denigrated and derided हो गए थे एविडेंस बेस्ड मेडिसिन एलोपैथी। कोई भी यहाँ पर इनके पास एविडेंस ही नहीं थे इस चीज के, बस एलोपैथी की कुछ चीजें थी, बट कंप्लीट क्योर का कोई भी सबूत नहीं थे। और नवंबर 21, 2023 की आगे बात, the court warn, court ने वार्निंग दी कंपनी को not to advertise permanent cure, permanent cure को लेकर एडवर्टाइज मत करो कि हम परमानेंट क्योर कर देंगे, and threatened to impose a penalty. और कोर्ट ने कहा भी आपके ऊपर पेनल्टी लग सकती है 1 करोड़ रुपए की on every product for which such claims were made, हर उन प्रोडक्ट के लिए जिनके प्रोडक्ट के लिए आपने ऐसे क्लेम किए गए थे। लेकिन बट वो तो बाबा जी हैं, है ना, तो बाबा जी ने क्या किया देखो जरा, अब यहां से फिर से पढ़ेंगे, कम ऑन, डन। देखो, बट लेकिन जैसी कोर्ट ने कहा 1 करोड़ रुपए लग जाएगा पेनल्टी, तो इंसल्ट होती है इससे। तो इन्होंने दूसरे दिन ही क्या किया, but an absolute defiance, defiance का मतलब अवमानना कर ली, कोई भी बात नहीं मानी। दूसरे ही दिन company held a press conference the next day to defend its products, अपने प्रोडक्ट्स को डिफेंड करने के लिए दूसरे ही दिन इन्होंने मीटिंग कर ली, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस बुला ली और दिखा दी कि हमारे प्रोडक्ट तो बहुत बढ़िया है, डिफेंड किया। इन दिसंबर लास्ट ईयर किया हुआ एंड जनवरी 2024 में cocking a snook at the court, court को ही पूरी तरीके से इन्होंने अवमानना कर दी, डिसरिस्पेक्ट करी। The company again issued newspaper advertisements, company ने फिर से न्यूज़पेपर एडवर्टीजमेंट्स इशू करे, कंपेलिंग the court, और इससे कोर्ट को मजबूरन क्या करना पड़ा, to issue a contempt notice, contempt notice issue करना पड़ा इन फरवरी, फरवरी के मंथ में। It is highly unlikely, ये बहुत ज्यादा अनलाइकली है, मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए that the company could have continued to act this way, कि कंपनी लगातार इस तरीके से काम कर रही है in the absence of at least tacit support. शायद इस वजह से क्योंकि यहां पर थोड़ा सपोर्ट मिल रहा है फ्रॉम the government से at the centre and Uttarakhand से, where the company is based, जहां पर कंपनी बेस्ड है, उत्तराखंड में कंपनी है ना। Independent of the court, independent of the court, the absence of any restraining order, किसी रेस्ट्रेनिंग ऑर्डर की एब्सेंस होने की वजह से बाय the government, government की तरफ से कोई ऑर्डर नहीं था to stop the company from freely advertising highly misleading claims, जो स्वतंत्र रूप से हाईली मिसलीडिंग क्लेम्स को एडवर्टाइज कर रहे थे, ओनली स्ट्रेंथन्स सस्पिशन, सिर्फ यही चीज है जो कि डाउट क्रिएट कर देती है कि यार गवर्नमेंट क्यों नहीं रोक रही थी इन मैटर्स, ऐसे मैटर्स में जो कि related to health and medicine है, The government playing favouritism, government ऐसा लग रहा है कि फेवरेटिज्म जो है वो रोल प्ले करेगी, हमारे वाले लोग हैं तो इनको कुछ मत कहो। Playing favouritism can be extremely dangerous and harmful, ये बहुत डेंजरस और हार्मफुल हो सकता है। Allowing commercial interest to override public health and safety can be perilous. अगर आप ये करोगे, कमर्शियल इंटरेस्ट को आप पहले ले आओगे कि पैसा कमाने वाली बात पहले है, और वो अगर ओवरराइड कर देगी पब्लिक हेल्थ और सेफ्टी को, तो ये चीज पेरिलस हो जाएगी। पेरिलस मींस हार्मफुल हो जाएगी। ऐसे करके दोस्तों हम लोगों ने इसको पूरे को पूरे पढ़ा। उम्मीद करता हूं आप सबको समझ में आया होगा आर्टिकल में क्या बात बोली जा रही थी और कैसे कैसे यहां पर अभी तक कहानी चली है। नाउ आप बताएंगे इसमें क्वेश्चन का टोन क्या बनता है। मैं आपको क्वेश्चन दिखाता हूं इसका, ठीक है। सब लोग को समझ में आया तो मुझे कमेंट में बताना, जी सर समझ गए हैं, डन, ठीक है। देखो ये रहा question. What is the predominant tone used by the writer in discussing the situation regarding Patanjali Ayurved's misleading advertisements and the Supreme Court's response? इसमें जो टोन यूज हो रही है वो कैसे यूज हो रही है राइटर की? न्यूट्रल का मतलब neither negative nor positive, sarcastic का मतलब क्रिटिसाइज तो कर रहे हैं but not in a direct way, critical का मतलब डायरेक्टली क्रिटिसाइज करना, सपोर्टिव राइटर भी सपोर्ट कर रहा है, कह रहा है वेरी गुड ऐसे ही करते जाओ, है ना, या राइटर अम्यूज्ड है, चौंक गया है, आश्चर्यचकित हो रहा है, तो हम कहते हैं अम्यूज हो जाना। आंसर बताओ क्या बन रहा है? अम्यूज दे रहे हो, सी भी आंसर आ रहा है, क्रिटिकल भी आ रहा है। आंसर इसका क्रिटिसाइज करने वाला है साफ तौर पर। देखो दोस्तों ये तो हम लोगों ने कर लिए, आप मुझे ये बताइए इसे करने के बाद आप सबको सबको समझ में आया है ना कि वर्क हमने पढ़ना कैसे होता है, काम करना कैसे होता है। जब आप रीडिंग करते हो तो रीडिंग की स्पीड धीरे धीरे तभी बढ़ेगी जब वर्ड भी आप सीखोगे। तो वर्ड भी सीखो, रीडिंग भी करो। ये दो वर्ड मैं दे रहा हूं, आज हमने पढ़े डिस्पेल और स्पिरिट। सभी लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा जैसे कल आप लोगों ने बताए थे। मुझे सबका इंतजार रहता है जब आप कमेंट करके बताते हैं। बाकी सेशन कैसा लगा आज का मुझे बताइएगा। I am waiting for your response. आप सब लोग मुझे बताना सेशन कैसा लगा। ऊपर से आप सब लोगों के लिए जो मैंने प्लान किया हुआ है वो प्लानिंग भी सुन लीजिए फिर से। आज हम 11 बजे यूट्यूब पर मिलेंगे लाइव, 11 AM YouTube पर मिलेंगे लाइव। और आज हम दोस्तों सीखेंगे क्लोज टेस्ट कैसे किया जाता है। ये क्लोज टेस्ट प्रीलिम्स में जब आता है ना दोस्तों तो 5 मार्क्स तक का आ जाता है, और ये जब मेंस में आ जाता है दोस्तों तो 6 to 7 marks तक का आ जाता है। हम सारे प्रीवियस ईयर के क्लोज टेस्ट करेंगे जो कि पीओ और क्लर्क के एग्जाम में अब तक आए हुए हैं। तो 11 बजे यूट्यूब पर दोस्तों आप सब लोग जरूर जुड़िएगा। I'll be waiting, मैं इंतजार कर रहा हूंगा, ठीक है। मैं पढ़ाऊंगा आज 11 बजे, तो हम लोग क्लोज टेस्ट के लिए जुड़ेंगे। और जो बच्चे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज सब्सक्राइब the channel. आप लोग सब्सक्राइब कर लेंगे तो दोस्तों चैनल की वीडियोस आपको मिलती जाएंगी। आ जाइए दूसरी बात, आप में सभी बच्चे जो कि Unacademy पर प्लस का सब्सक्रिप्शन ले चुके हैं या लेना चाहते हैं, सो अपकमिंग आज से ही बैच शुरू हो रहा है आरआरबी पीओ क्लर्क का, जिसमें अरुण सर और अभिजीत सर पहले पढ़ाएंगे प्रीलिम्स, बाकी फिर बाकी हम सब टीचर पढ़ाएंगे मेंस। तो आज से ये शुरू हो रहा है। 10 तारीख से आपका आरबीआई ग्रेड बी का बैच शुरू हो रहा है जो कि लाइव के साथ रिकॉर्डेड होगा, और उसके बाद 11 तारीख से मेंस स्टार्ट करेंगे। सभी बच्चे जो प्रीलिम्स से एक बार कभी पढ़ चुके हैं तो आपके लिए मेंस है। उसके बाद दोस्तों अगले महीने हमारा ये आएगा IBPS PO का और क्लर्क का बैच। फिर उसके अगले महीने जून में आएगा SBI PO clerk का बैच। आप में से किसी ने अगर Unacademy का सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, इस कोड को लगाओ AVP, इसको लगाने से दोस्तों आपको डिस्काउंट मिल जाता है, साथ में सब्सक्रिप्शन आप लीजिए। कहीं प्रॉब्लम आए मुझे बताइए दोस्तों, प्रॉब्लम आएगी तो आप दोस्तों मुझे बताएंगे। करंट में ये वाली क्लासेस चल रही हैं, आप मुझसे फाउंडेशन पढ़ रहे हो दोस्तों, दोपहर 2 बजे पढ़िएगा फाउंडेशन के बैच में। ये बैच है repeater and practice batch, practice और रिपीटर की तैयारी करनी है तो सुबह 9 बजे दोस्तों ये क्लास चल रही है, आप इसको ज्वाइन कीजिए। कहीं से कोई बच्चा रहना चाहे डिस्क्रिप्शन में, इसलिए मैंने सारे लिंक लगा दिए हैं ताकि आप आराम से इसे पढ़ पाए। बाकी सेशन को करते हैं दोस्तों खत्म। अच्छा लगा है लाइक बटन में जरूर प्रेस करना। मिलते हैं दोस्तों 11 बजे, तब तक के लिए bye bye, take care, love you all दोस्तों, जय हिंद जय Bharat, thank you very much.